नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में, राष्ट्र हित में शिक्षा। This is Dheeraj Dwivedi from GURUJI WORLD. दोस्तों यह प्लेटफॉर्म आप सभी के लिए है, शिक्षक बनाता है, यानी सरकारी अध्यापक सरकारी विद्यालय में। हर बहन, हर गृहिणी, हर भाई को मेरा दिल से सैल्यूट है, क्योंकि आप सभी बेहतरीन और उम्दा कलाकार हैं अपने क्षेत्र में। हो सकता है आप परेशान हैं एक सिलेक्शन की वजह से, तो कोई मैटर नहीं करता मेरे भाई। समय अगर अच्छा आएगा तो सिलेक्शन झक मार के पीछे आएगा, टेंशन लेने की बात नहीं है। ब्रिलियंट है, यूनिक है आप। आज इस वीडियो में दोस्तों हम करेंगे क्या, लगभग 30 से 40 प्रश्न करेंगे सुपर फास्ट तरीके से, और ऐसे ऐसे मुद्दे बताएंगे आपको कि क्वेश्चंस किस तरीके से एग्जाम में आते हैं। तो क्या तैयार हैं आप? पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम बनाते हैं शिक्षक आपको। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। सिंपल क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, तो ये आंसर चला जाएगा, आपने अपने दिमाग में सेट कर लिया होगा तो स्किनर के साथ चला जाएगा। शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, स्किनर ने कहा था, स्किनर ने चूहे पर प्रयोग किया था, यह भी आपको याद रखना है। स्किनर ने अपना शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत नहीं, बच्चे बहुत सारे परेशान हो जाते हैं कि शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया है, तो दिया है पावलोव ने। स्किनर ने दिया है क्रिया प्रसूत का नियम, ठीक है ना। यह, यह बहुत बढ़िया आंसर है, ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। नेक्स्ट वन की बात करें, क्वेश्चन नंबर सेकंड, छोटे बच्चों की शिक्षा देना जरूरी है, परंतु उनके ऊपर किस प्रकार का बोझ अपेक्षित नहीं है। शिक्षा दीजिए आप बेशक, लेकिन बोझ नहीं होना चाहिए। आपको खुद ही पता होना चाहिए कि हम कहते हैं कि बच्चा जैसे ही बड़ा होने की कोशिश करता है, जन्म लेता है, 1.5 साल का होता नहीं, उसको जो है एलिफेंट, हाथी, अम्ब्रेला, छाता सब कुछ पढ़ाने लगते हैं, है ना। मदर माने मम्मी, फादर माने पापा, ग्रैंड फादर माने दद्दा, बाबा, जाने क्या क्या। तो सिंपल सी बात है कि उसके ऊपर बोझ आप दे सकते हो, लेकिन आप गृह कार्य का बोझ नहीं दे सकते, क्योंकि आप सभी जानते हो एनसीएफ 2005 में यह कहा गया है, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 में उसने कहा कि स्कूली वातावरण को बाहर के वातावरण से आप बेशक जोड़िएगा, लेकिन बस्ते के बोझ को कम करें, लेकिन क्या करना है, गृह कार्य का बोझ भी कम करना है। यह आपको याद रखना है, जितना बच्चे की कैपेसिटी है उसके आधार पर। क्वेश्चन नंबर थर्ड, सीखने का सिद्धांत किसने दिया? सीखने का सिद्धांत तो बहुत सारे लोगों ने दिया, आप कहोगे। सीखने का सिद्धांत दोस्तों उसको कहा जाता है जिसने सबसे पहले सीखने के अधिगम के सिद्धांत दिए। अधिगम का जनक किसे कहा जाता है? सीखने का प्रथम प्रतिपादक किसे कहा जाता है? तीसरा क्वेश्चन, सीखने का सिद्धांत का जनक किसे कहा जाता है? चौथा क्वेश्चन, प्रथम मनोवैज्ञानिक किसे कहा जाता है? शैक्षिक मनोवैज्ञानिक। आखिर इन सभी का आंसर क्या होगा? तो इन सभी का आंसर थॉर्नडाइक ही होगा, क्योंकि अधिगम संबंधी नियम की बात करें तो सबसे पहले मिस्टर थॉर्नडाइक ने दिए। आप सभी जानते हो शिक्षा मनोविज्ञान इनकी प्रमुख पुस्तक है।
इन्होंने प्रथम नियम दिए तो इस वजह से इनको कहा जाता है प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक, क्योंकि लर्निंग के सबसे पहले नियम दिए हैं। क्लियर? यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट वन की बात करें, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपके स्क्रीन पर है, जवाब दीजिएगा फटाफट। क्वेश्चन कह रहा है भैया भूल भुलैया परीक्षण के लिए उपयुक्त आयु कितनी होनी चाहिए? अब देखिए भूल भुलैया ये हमारे लिए क्वेश्चन नया हो सकता है, मतलब आपके लिए। अब देखिए भूल भुलैया परीक्षण की बात करें, मनोविज्ञान का प्रमुख क्वेश्चन है 10 से 16 वर्ष, 6 से 14 वर्ष, 1 से 3 वर्ष या फिर 5 से 10 वर्ष। हम जब भी बात करते हैं 5 से 10 साल की बात करें तो यह भूल भुलैया परीक्षण आपको याद रखना है, मनोविज्ञान में प्रमुख परीक्षणों में जाना जाता है। Option number D is right answer हो जाएगा, ठीक है ना। बहुत बढ़िया गाइस, क्या बात है, जबरदस्त तरीके से आप यहाँ पर वीडियोस के क्वेश्चंस लगा रहे हो। हो सकता है मे भी कुछ क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको आता नहीं है, इसका मतलब यह है कि आपने सीखा बहुत है। क्वेश्चन नंबर फाइव, छोटी कक्षाओं में शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? यह क्वेश्चन बार बार एग्जाम में रिपीट होता है और हमने भी अपनी वीडियोस में लगभग तीन बार इस क्वेश्चन को लिया है। छोटी कक्षाओं में शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता होती है क्या? पढ़ाने की उत्सुकता होती है, धैर्य व दृढ़ता है, शिक्षा विधियों का ज्ञान होता है या फिर मानक भाषा का ज्ञान। देखो उत्सुकता होगी तब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। हमसे कह रहा सबसे महत्वपूर्ण, अगर वो अध्यापक होगा तो विधियों का ज्ञान भी होगा, अमूमन सी बात है। मानक भाषा का ज्ञान, भाई ज्ञान की कमी नहीं होगी अगर वो टीचर आया होगा बनके एक सरकारी स्कूल में। तो मैं कह सकता हूं कि अगर धैर्य व दृढ़ता नहीं है तो यह शिक्षक में बिल्कुल बेकार है। ज्ञान आपके पास कितना भी हो, लेकिन अगर धैर्य नहीं है, दृढ़ता नहीं है, अगर किसी बच्चे को समझ नहीं आ, आ रहा है तो उसको क्या पीट दोगे आप? नहीं ना, समझाने की कोशिश करोगे। एक विधि नहीं आ रही है तो उसको दूसरी विधि दो प्लस दो बराबर चार आपको नहीं समझा पा रहे हो तो दूसरी विधि आप अपनाएंगे। तो सिंपल सी बात है, धैर्य व दृढ़ता होना चाहिए। ऑप्शन नंबर जाएगा बी के साथ। नेक्स्ट वन की बात करें, क्वेश्चन नंबर सिक्स, खेल पद्धति के जनक कौन है? ऐसे ऐसे जनक हम बताने वाले हैं जिसमें यूकेजी के जनक कौन है, एलकेजी के जनक कौन है। आपने भी एलकेजी यूकेजी पढ़ा होगा, हो सकता है मैं भी नहीं पढ़ा भी होगा। पहले क्या होता था ना कि भाई एक बच्चा होशियार है, थोड़ा बहुत होशियार है, अरे मेरा बच्चा तो मेरा लाल बड़ा होशियार है, इसको एक नहीं दो नहीं तीन नहीं चौथे में डायरेक्ट भेजेंगे, है ना। फिर पता चलता होशियारी जब वो बड़ा होता है। तो यार याद रखो, खैर यहां पर क्वेश्चन नंबर सिक्स आप करो, खेल पद्धति के जनक कौन है? किल पैट्रिक थॉर्नडाइक या फिर स्किनर पियाजे। तो देखिए दोस्तों अगर बात करें खेल पद्धति में तो ऑप्शन नंबर किसके साथ जाएगा? किल पैट्रिक के साथ चला जाएगा। जब हमारा ऑप्शंस यहां पर कुछ भी ना हो, क्योंकि आप सभी को पता है प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक थॉर्नडाइक हैं। स्किनर को कहा जाता है क्या? क्रिया प्रस्तुत का नियम का कहा जाता है। पियाजे को कहा जाता है संज्ञानात्मक विकास का जनक। तो फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन के हिसाब से ए के साथ चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, अब देखो, जब ऑप्शन में ना हो तो आप कार्डवेल्ड कुक भी मार सकते हो, लेकिन हमें ऑप्शन भी तो देखना है। क्वेश्चन नंबर सेवन, किस परीक्षण में विश्वसनीयता अधिक होती है? विश्वसनीयता अधिक का मतलब होता है कि हम सबसे ज्यादा यहां पर श्योर कितना है कि प्रश्न अच्छे हैं, प्रश्न हमारे पूरे उद्देश्य को कवर कर पा रहे हैं या नहीं, क्या नकल तो नहीं हो रही, क्या बिल्कुल अगर हम अगर किसी परीक्षा का आयोजन कराते हैं क्या बच्चों में अप्स एंड डाउन्स तो नहीं है मार्क में। तो आप ये कहते हो कि विश्वसनीयता अगर होगी तो वस्तुनिष्ठ परीक्षण में ही होगी, क्योंकि अगर आप एक प्रश्न को लेते हो, वस्तुनिष्ठ परीक्षण का मतलब होता है ऑब्जेक्टिव, और ऑब्जेक्टिव में विश्वसनीयता होती ही है। भाई अगर आप लगाओगे मशीन में ओएमआर सीट तो वो आंसर बराबर ही कैलकुलेट करके देगी, ऐसा नहीं है कि बराबर कैलकुलेट ना करके दें। तो ऑप्शन नंबर चला जाएगा भाई सी के साथ। क्वेश्चन नंबर एट, ह्यूरिस्टिक पद्धति का जनक कौन है? यहां से तीन क्वेश्चन बनते हैं, जबरदस्त बनते हैं। कहता है ह्यूरिस्टिक पद्धति के जनक कौन है भाई? तो मैं ये कहूंगा कि भाई ह्यूरिस्टिक पद्धति के जनक, बोले हां, इसको किन किन नामों से जानते हैं? तो आप कहोगे सर मेरे को तो नहीं पता। आप कहोगे कि अगर मैं बता देता हूं कि ह्यूरिस्टिक पद्धति को क्या कहते हैं, खोज विधि भी कहते हैं। ह्यूरिस्टिक पद्धति को क्या कहते हैं, अन्वेषण विधि भी कहते हैं। क्या अन्वेषण विधि भी कहते हैं, यह आपको याद रखना है, ठीक है ना। तो मैं अगर आपसे बात कर दूं कि ऑप्शन नंबर चला जाएगा डी के साथ, क्यों? क्योंकि ह्यूरिस्टिक विधि के होते हैं आर्म स्ट्रांग होते हैं, आर्म स्ट्रांग होते हैं, ये आपको याद रखना है। ह्यूरिस्टिक विधि, खोज विधि और अन्वेषण विधि एक ही है। आंसर क्या जाएगा, नन के साथ चला जाएगा। यह तो आपके दिमाग को चेक कर रहा था कि भाई क्या तुक्का तो नहीं लगा रहे हो। नेक्स्ट वन कह रहा है आपसे कि प्रोजेक्ट पद्धति के जनक कौन है। तो यहां पर देखिए बड़ा संशय हो जाता है कि हम मारें क्या जब किलपैट्रिक और जॉन डीवी दोनों हों। तो याद रखना है कि प्रोजेक्ट पद्धति को अपन योजना विधि भी कहते हैं, और योजना विधि के अनुसार हम क्या मारेंगे, ऑप्शन नंबर चला जाएगा भाई ऑप्शन नंबर ए के साथ। देखिएगा दोस्तों, याद रखना है कि बहुत सारी जगह पर आपको मिल जाएगा कि कहीं ना कहीं जॉन डीवी होगा और कहीं ना कहीं आपको किलपैट्रिक होगा। तो मैं बता देता हूं कि आपको आंसर किस बेस पर मारना है। प्रोजेक्ट पद्धति का सबसे पहले किया भैया, प्रतिपादित किया अगर सिद्धांत की बात करें किलपैट्रिक ने। अनुयायी के तौर पर जॉन डीवी आते हैं जिन्होंने मुखी प्रक्रिया बताई कि शिक्षा के इतने मुखी होते हैं। हम आपसे कहना क्या चाहते हैं, बस ये कहना चाहते हैं कि अगर ऑप्शन में किलपैट्रिक है तो किलपैट्रिक ही मारेंगे, अगर ऑप्शन में जॉन डीवी है तो जॉन डीवी ही मारेंगे, अगर ऑप्शन में किलपैट्रिक जॉन डीवी दोनों है तो फर्स्ट प्रायोरिटी आप देंगे किलपैट्रिक को और सेकंड देंगे आप जॉन डीवी को। तो अगर फर्स्ट दी है तो इसलिए राइट आंसर जाएगा किलपैट्रिक के साथ, सिंपल सी बात है, ठीक है ना। जॉन डीवी कब देना है, सेकेंड पर देना है, यह आपको याद रखना है। बहुत ही अच्छी तरीके से हमने यहां पर दोनों ऑप्शंस को क्लियर किया है, बात बाकी समझदार है। क्वेश्चन नंबर टेन, शिक्षा एक त्रिकोणीय प्रक्रिया है। ठीक है सर, मान लेता हूं कि शिक्षा एक त्रिकोणीय प्रक्रिया है। कौन है? छात्र शिक्षक सामाजिक परिवेश, छात्र शिक्षक पाठशाला, छात्र शिक्षक ज्ञानार्जन या फिर छात्र शिक्षक ज्ञान।
तो भाई सिंपल सी बात अगर कहा जाए, इसमें किसके साथ चला जाएगा? तो बच्चे सर कह रहे हैं कि शिक्षा एक त्रिकोणीय प्रक्रिया है, कोई दिक्कत नहीं कि त्रिकोणीय प्रक्रिया है, लेकिन होना क्या चाहिए? होना चाहिए छात्र शिक्षक ज्ञान और एक सामाजिक परिवेश। तो देखिए दोस्तों, अगर बात करें छात्र है, शिक्षक है और सामाजिक परिवेश, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट होना ही चाहिए। इंपॉर्टेंट है क्या? पाठशाला, ज्ञानार्जन और ज्ञान की बात अलग है, लेकिन छात्र है, पढ़ाने वाला शिक्षक है, पढ़ने वाला छात्र है, ठीक है ना। और अगर बात करें शिक्षण पद्धतियों का प्रयोग करने वाला भी शिक्षक है, लेकिन जिस जगह पर यह पढ़ाएँगे और यह पढ़ेगा उसका परिवेश कैसा होगा, इन्वायरमेंट कैसा होगा, ये बेहतरीन होना चाहिए, यह आपको याद रखना चाहिए। ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा, ठीक है ना। हाँ, पाठ्यक्रम और होता साथ में तो हम वो लगाते जरूर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, अध्यापक छात्रों में सामाजिक व नैतिक मूल्य संप्रेषित कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। कैसे करेगा? मूल्यों पर भाषण देकर करेगा, बिल्कुल गलत बात है। अगर ऐसा हो जाता तो सब कुछ हो जाता। दृश्य श्रव्य कार्यक्रम दिखाकर हो सकता है। पाठ्य सहगामी क्रियाओं की अधिकता से, धार्मिक बातें बताकर क्या धर्म के बारे में यहाँ पर मनमुटाव नहीं करना है। ऑप्शन नंबर जाएगा बी या सी में से एक, तो ऑप्शन नंबर सबसे बड़ा आंसर और पॉजिटिव आंसर क्यों? क्योंकि पाठ्य सहगामी क्रियाओं की अधिकता से ही सारी चीजें पॉसिबल हैं। बच्चों में नैतिकता का ज्ञान होगा, सामाजिकता का ज्ञान होगा, और ऑप्शन नंबर चला जाएगा सी के साथ। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कहता है ज्ञानात्मक विकास के साथ निम्नलिखित में से, ज्ञानात्मक विकास के साथ निम्नलिखित में से किसका नाम जुड़ा हुआ है? पेस्टालॉजी की बात करें तो मन के विज्ञान से जुड़े हुए हैं। मिलर की बात करें तो यहां पर मनोविज्ञान का एक विशेष चेहरा। पियाजे की बात करें तो दोस्तों आप सभी जानते हो कि पियाजे एक संज्ञानात्मक विकास की बात करते हैं, इसलिए जो राइट आंसर जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। और पियाजे ने अपने सिद्धांत में चार चरणों को दिया है, संवेदीगामक, पूर्व संक्रियात्मक, मूर्त संक्रियात्मक और अमूर्त संक्रियात्मक। ऑप्शन नंबर जाएगा सी के साथ। क्वेश्चन नंबर तेरह, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से उदाहरण अधिगम को प्रदर्शित करता है। मतलब कौन सा ऐसा उदाहरण है जो अधिगम को प्रदर्शित करता है, कौन सा ऐसा उदाहरण है, एग्जाम्पल है जो अधिगम को दर्शाता है कि बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल सीखने पर आधारित है। स्वादिष्ट भोजन देखकर मुंह में लार आ जाना, ये कोई पावलोव का सिद्धांत थोड़ी ना है। जो कुत्ते की बात कर लो आप, ये तो गलत हो गया। चढ़ना, भागना या फेंकना, ये दोस्तों अगर बात करें तो यहां पर दोस्तों ये पांच वर्ष की अवस्था में ये पियाजे की अवस्था थोड़ी इनकी बात कर रहा है। यहां पर हाथ जोड़कर अध्यापक का अभिवादन करना क्या गजब का आंसर है, तो ऑप्शन नंबर जाएगा सी के साथ, क्योंकि अधिगम का मतलब होता है कि बच्चे ने क्या सीखा है। सबसे बेस्ट एग्जाम्पल हम देखेंगे कि बच्चे का व्यक्तित्व और आचार विचार कैसे है। क्वेश्चन नंबर चौदह, पच्चीस से कम बुद्धि वाला परीक्षण की बात कर रहा है। देखिए कम बुद्धि लब्धि वाला, ठीक है ना, मतलब क्या है कि अगर आईक्यू की बात करें वो 25 से अगर डाउन है, आईक्यू का मतलब आप सभी जानते हो कि इंटेलिजेंस क्यूसेंट होता है, और यहां पर आईक्यू अगर 25 से डाउन है तो वो बालक क्या कहलाता है? तो मैं आपसे यही कहूंगा कि वह बालक आपका पिछड़ा कहलाएगा, जड़ कहलाएगा, प्रतिभाशाली या सामान्य। आज मैं आपको चारों विकल्प में यहां पर क्लियर कर देता हूं। देखिएगा, अगर बच्चा 90 से 110 का आईक्यू का है तो आपका क्या होगा, 90 100, 90 110 तो सामान्य हो जाएगा। प्रतिभाशाली की बात करें 120 के ऊपर वाली, और टर्मन ने बताया कि भाई 140 के ऊपर वाला प्रतिभाशाली होता है।
आपकी बात करें पिछड़ा बच्चा जो होता है ना, वो होता है दोस्तों 90 और 70 के बीच का होता है, 90 और 70 के बीच का होता है, और जड़ बुद्धि वाला होता है 25 से कम की बात कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर चला जाएगा बी के साथ इस क्वेश्चन का। अब देखिए मैंने एक टर्म बताया, 90 से 70 के बीच में आपका क्या होता है, पिछड़ा बच्चा होता है। तो मंदबुद्धि बच्चा कितना होगा, 70 से डाउन वाला होगा क्या, मंदबुद्धि बच्चा। तो पांच क्वेश्चन तैयार हुए। मंदबुद्धि बच्चा कितना होगा, 70 होगा, 90 से 70 के बीच में क्या होगा, आईक्यू का पिछड़ा बच्चा होगा, दो हो गए। तीसरा क्या है, 25 से कम वाला, जो इसका आंसर हो गया। चौथा क्या है, प्रतिभाशाली 120 या 140 के ऊपर वाला प्रतिभाशाली। और पांचवा क्या होगा, 90 से 110 के बीच का जो हो, होगा वो सामान्य होगा। ऑप्शन नंबर जाएगा बी के साथ। क्वेश्चन नंबर 15, यौन यदि समस्त जीवन का नहीं तो किशोरावस्था का मूल ही तत्व है, अवश्य ही मूल तत्व है। अगर मैं कह सकता हूं कि यौन जो है समस्त जीवन का नहीं है तो किशोरावस्था का अवश्य ही मूल तत्व है, ये किसने कहा है? तो मैं कह सकता हूं कि रॉस है, पियाजे है या स्किनर है। तो ऑप्शन नंबर किसके साथ जाएगा, मिस्टर रॉस के साथ जाएगा। यह आपका रॉस महोदय ने दिया है। जी हाँ, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, शिशु के मस्तिष्क का वजन कितना होता है यह आपको बताना है। शिशु के मस्तिष्क का वजन कितना होता है, तो मैं आसानी से कह सकता हूं कि भाई शिशु के मस्तिष्क का जो वजन होता है वो होता है लगभग 350 ग्राम होता है। और एग्जैक्ट वैल्यू के लिए आपको याद रखना है कि ना तो 340, 330, 320 भी नहीं मारना है, ऑप्शन नंबर मारना है भाई फर्स्ट के साथ। नेक्स्ट वन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 17 आपके स्क्रीन पर है कि भाई चलो ठीक है, मैंने यहां पर शिशु की बात करी, ध्यान देना है, मैंने यहां पर शिशु के मस्तिष्क की बात करी है और मैं यहां पर कर रहा हूं एक स्वस्थ मनुष्य के, जो स्वस्थ मनुष्य है ना, एक वयस्क मनुष्य है 18 से प्लस वाला, 18 से प्लस वाला जो व्यक्ति है, बच्चा है, आदमी है, जो भी कह लो आप, उसके मस्तिष्क का भार कितना होगा? तो याद रखना है उसके मस्तिष्क का भार होता है 1350 ग्राम एग्जैक्ट। लेकिन मनोविज्ञान क्या कहता है, 1350 से 1400 ग्राम का अगर है तो चलेगा, बिल्कुल दौड़ेगा। तो ऑप्शन नंबर क्या जाएगा, एक के साथ चला जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट वन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 18, बड़ा देखना टर्म देखना कितने अच्छे डिजिट वाले क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुत ही ट्रिपिकली क्वेश्चन भी नहीं है और ज्यादा सरल भी नहीं है। क्वेश्चन नंबर 18, मानव के स्थायी दांत कितने होते हैं? एक तो अस्थायी, एक तो स्थायी। टोटल दांत 32, पूरे क्या निकलते हैं 18 साल में? बिल्कुल नहीं निकलते हैं। अगर बात करें स्थायी दांतों की संख्या 12, 15, 19 और 22, तो आंसर क्या जाएगा? जो बच्चे ऑप्शन नंबर लगा रहे हैं 12 के साथ, तो बताना चाहूंगा दोस्तों बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर ए के साथ चला जाएगा। देखिए कितने अच्छे डिजिट के क्वेश्चन आ रहे हैं, डिजिट के क्वेश्चन आएंगे, 3-4 क्वेश्चन और डिजिट के रहेंगे जो काफी एग्जाम में धूम मचाते हैं। मनुष्य की संरचना कितने गुणसूत्रों से होकर हुई है?
कितने गुणसूत्रों से मिलकर हुई है? अब देखिएगा गुणसूत्रों का मतलब क्या यहां पर है, क्या 23 है, क्या 24 है, क्या 48 है या 25 है? आप कहोगे तो ऑप्शन ही नहीं है। अरे भाई जब आपका 46 ऑप्शन ना दिया हो एग्जैक्ट तो आपको लगा देना है 23। क्यों? क्योंकि तब क्वेश्चन में छुपा हुआ है कि मनुष्य की संरचना कितने गुणसूत्रों के जोड़े से हुई है। तो मैं तो पहले ढूंढूंगा क्या 46 ऑप्शन में है, नहीं है तो 23 मारूंगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि 23 जोड़े की जब बात होती है तो 23 पेयर और 23 पेयर मिलकर 46 टोटल बनाते हैं। तो मैं आंसर क्या मारूंगा, 48 तो मार नहीं दूंगा भाई, ज्यादा तो कर नहीं दूंगा ना। तो ऑप्शन नंबर चला जाएगा ए के साथ। और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, 23 गुणसूत्र क्यों मारा है? क्योंकि 23 मेल 23 फीमेल की बात करें। और क्वेश्चन नंबर दोस्तों 20, लिंग का निर्धारण कौन सा जोड़ा तय करता है? यह भी जबरदस्त क्वेश्चन है। लिंग का निर्धारण पिता के, पिता से होता है। क्वेश्चन में आता है कि बच्चे के लिंग का निर्धारण किससे होता है, माता पिता से, माता से, पिता से या दोनों से? तो याद रखना है बच्चे का लिंग का निर्धारण माता से ना होकर पिता से होता है। और लिंग के गुणसूत्र की बात करें तो हमने कहा भाई यहां पर जोड़ा कौन सा निर्धारित करता है, वो भी आपका 23 ही करेगा। ऑप्शन नंबर 23 के साथ जाएगा। और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करेंगे, 21वां आपके स्क्रीन पर है। आपसे कह रहा है कि क्या कह रहा है, डिंब अवस्था कितने दिन की होती है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है गाइस। अगर बात करें, अगर बात करें यह डिंब क्या होता है, डिंब क्या होता है यार देखिएगा, यह दोस्तों क्या होता है, जो आपके पैदा अगले जो अगर बात करें 12 से 14 दिन की बात करता है ना, 12 से 14 दिन की बात करता है, तो वहां पर हम क्या कर, कहते हैं, उसको हम जो है डिंबावस्था कहते हैं। और डिंबावस्था की अगर हम बात करें, आपको हमने पूरी तरीके से यह बताया था कि चित्र में बच्चे किस तरीके से बड़ा होता है, सबसे पहले उसका सिर बनता है, उसकी त्वचा बनती है, और मैंने आपको चित्रात्मक बताया था। कोई बात नहीं, आप नए हैं। डिंब अवस्था की बात करें तो आप 12 से 14 लगाइएगा और 12 से 14 के बीच में एक ही ऑप्शन है सर, बी के साथ जाएगा। अच्छा मुझे कोई बताएगा बच्चा अपने गर्भ में, मतलब अपनी माता के गर्भ में किस तरीके से आहार लेता है? तो बच्चा आहार किससे लेता है? प्लेसेंटा के द्वारा लेता है, यह भी आपको याद रखना है, प्लेसेंटा के द्वारा लेता है। और ऑप्शन नंबर चला जाएगा 14 दिन के साथ। क्वेश्चन नंबर 22, शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति कब हुई? शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति कब हुई?
जी हाँ, तो दोस्तों अगर बात करें इस क्वेश्चन में कि यहां पर साइकोलॉजी की बात करें, साइकोलॉजी को दर्शन शास्त्र से मुक्त कराने के लिए आप सभी जानते हो विलियम वुंट और विलियम जेम्स का नाम आता है। यह अमेरिका के मनोवैज्ञानिक थे। मनोविज्ञान की शाखा शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति की बात करें तो 1900 के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी के साथ चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 23 बड़ा ध्यान से देखना है। नर्सरी पद्धति, एलकेजी, यूकेजी के जनक, ये सभी बड़ा ध्यान से। नर्सरी पद्धति के जनक कौन है? किलपैट्रिक है, थॉर्नडाइक है, स्किनर है या फिर मारिया मॉन्टेसरी है। तो याद रखना है नर्सरी पद्धति में बच्चों के लिए सबसे ज्यादा काम किया है फ्रॉवेल ने और मारिया ने। लेकिन फ्रॉवेल आंसर नहीं है तो मैं मारूंगा क्या? मारिया मारूंगा, क्योंकि नर्सरी पद्धति से एक ही जुड़ा नाम केवल है मारिया मॉन्टेसरी, जो एक फीमेल साइकोलॉजिस्ट की बात करें इटली से रिलेट करती हैं। इनका देश आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए दोस्तों, आपसे कह रहा है 24, भूल एवं प्रयत्न शिक्षण का सिद्धांत का सिद्धांत किसने दिया है? भूल एवं प्रयत्न सिद्धांत किसने दिया है? तो दोस्तों अगर बात करें भूल एवं प्रयत्न सिद्धांत किसने दिया है? किलपैट्रिक ने, मिस्टर थॉर्नडाइक ने, स्किनर ने या फिर पियाजे ने। तो मैं कह सकता हूं कि भूल एवं त्रुटि सिद्धांत, यस आर सिद्धांत, संयोजनवाद का सिद्धांत, संबंधवाद का सिद्धांत, क्या संबंधवाद का सिद्धांत, तो मैं कहूंगा यह सभी सिद्धांत मिस्टर थॉर्नडाइक ने दिए हैं। प्रयत्न एवं भूल, उद्दीपक और अनुक्रिया का सिद्धांत। थॉर्नडाइक एक आपके अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे, क्या अमेरिकी मनोवैज्ञानिक थे? ऑप्शन नंबर चला जाएगा बी के साथ। क्वेश्चन नंबर 25, अनुकूलित अनुक्रिया या क्लासिकी अनुबंधन का सिद्धांत। क्या क्लासिकी अनुबंधन, क्लासिकल की बात नहीं करी थी, क्लासिकल अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया है? क्लासिकल अनुबंधन को कहा जाता है, एस टाइप की बात कर रहा है। क्लासिकल अनुबंधन की बात करें, केवल अनुबंधन का जनक किसे माना जाता है? मिस्टर पावलोव को जाना जाता है। पावलोव को 1904 में नोबेल मिला था, इसी पर मिला था कि कुत्ते पर प्रयोग किया था लार ग्रंथि पर। ऑप्शन नंबर चला जाएगा किसके साथ? अनुकूलित के साथ, नन के साथ जाएगा क्योंकि पावलोव होते हैं, तो राइट आंसर पावलोव है नहीं तो डी के साथ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 26, क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया था? क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया था? जवाब दीजिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए दोस्तों अगर बात करें क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया, तो किलपैट्रिक ने दिया है क्या, थॉर्नडाइक ने दिया है क्या, स्किनर ने दिया है क्या, पियाजे ने दिया है? तो आप जानते हो पियाजे ने दिया है संज्ञानात्मक सिद्धांत, स्किनर ने दिया है क्रिया प्रसूत, तो आंसर जाएगा सी के साथ। किलपैट्रिक की बात करें तो आप जानते हो प्रयोजनवाद। अगर थॉर्नडाइक की बात करें तो शिक्षा मनोविज्ञान इनकी पुस्तक है, प्रयत्न एवं भूल का सिद्धांत दिया है। क्वेश्चन नंबर 27, यहां पर लिखना है एलकेजी या केजी या यूके, मतलब क्या है? एलकेजी आपने पढ़ा होगा, यूकेजी एलकेजी और यूकेजी पद्धति के जनक कौन है? क्या किलपैट्रिक हैं, क्या मिस्टर थॉर्नडाइक हैं, या फिर स्किनर हैं, या फिर नन ऑफ these हैं? तो आंसर करेंगे फटाफट, फटाफट आंसर करेंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो यहां पर आंसर आपको याद रखना है कि एलकीज, एलकेजी की बात करें, या मैंने अभी ऊपर बताया था नर्सरी पद्धति के जनक कौन है, मारिया मॉन्टेसरी। एलकेजी यूकेजी पद्धति के जनक है मिस्टर फ्रॉवेल है। क्या है? मिस्टर फ्रॉवेल के साथ चला जाएगा। तो आपको याद रखना है कि फ्रॉवेल आंसर लगाना है और फ्रॉवेल नहीं है तो आंसर क्या जाएगा, डी के साथ ही। तो मैंने ऑप्शन यहां पर सेट किए हैं, लेकिन आपको एग्जाम में मिलेगा, आपको एग्जाम में मिलेगा तो यह आप स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो कि भैया एलकेजी और यूकेजी के जनक कौन है, फ्रॉवेल है। फ्रॉवेल एक जर्मन साइकोलॉजिस्ट है, जर्मनी के। मारिया मॉन्टेसरी, मारिया मॉन्टेसरी जो नर्सरी पद्धति की जनक है वो है इटली की। क्लियर, यह आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, एक बिना ऑप्शन का लेते हैं। जीन पियाजे किस देश के निवासी हैं? जीन पियाजे किस देश के निवासी थे? तो दोस्तों याद रखना है यह आपके स्विट्जरलैंड के मनोवैज्ञानिक हैं। ऑप्शन नंबर जो भी होगा वो राइट आंसर चला जाएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर 29 और 30 बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से देखना है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब बना था? जवाब दीजिएगा, शिक्षा का अधिकार का अधिनियम कब बना था? तो भैया आंसर क्या होगा? 2000। देखिए पूरे वीडियो में नहीं कहा है लाइक करना, पूरे वीडियो में ये नहीं कहा चैनल को सब्सक्राइब करना, स्टार्टिंग में कहा था। तो याद रखना है हर बहन हर भाई अगर अच्छा लग रहा है, कुछ भी अगर 1% चल रहा है दिमाग में, सब्सक्राइब कर लेना अगर आप बनना चाहते हैं शिक्षक। शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब बना? तो याद रखना है शिक्षा का अधिकार का अधिनियम बना है 2009, 8, 7, 10। तो आंसर जाएगा, बहुत सारे बच्चे ए में कंफ्यूज हैं, डी में कंफ्यूज हैं, तो आज कंफ्यूजन आपका हटा देते हैं, 2009 हो जाएगा। कंफ्यूजन हटाने के लिए आपके दिमाग में आया, मैंने तो 2010 पढ़ा था, तो मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगा कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ है, दोनों में फर्क है। हमने कहा पहले में शिक्षा का अधिकार अधिनियम कब बना, तो आप आंसर क्या लगाएंगे? जब हमसे कहे कब बना तो मैं कहूंगा 2009, जब मैं कहूं कब लागू हुआ तो मैं कहूंगा 2010। पूरी डेट क्या है? 1 अप्रैल 2010 को शिक्षा अधिकार अधिनियम लागू हुआ था। लेकिन अभी क्वेश्चन थमा नहीं है, अभी क्वेश्चन थमा नहीं है और क्वेश्चन क्या बन गया आगे चलकर? क्वेश्चन ये बन गया कि शिक्षा का निशुल्क शिक्षा, अनिवार्य शिक्षा जिसको कहा जाता है, वह अधिनियम किसके तहत कितने वर्ष के बच्चों को निशुल्क शिक्षा दी जाती है? तो यह आपको आंसर दिया जाना चाहिए। बताइएगा, 6 से 14 के लिए, 7 से 14 के लिए, 6 से 20 के लिए या फिर 7 से 14 के लिए। जवाब दीजिएगा। तो याद रखना यहां पर ये ऑप्शन, ये ऑप्शन रिपीट हो गया, यहां 7 से 15 कर लीजिएगा। तो दोस्तों अगर बात करें यहां पर शिक्षा निशुल्क होगी, कोई दिक्कत नहीं। अनुच्छेद 21 ए आर्टिकल 86 में संविधान संशोधन आपसे कहता है कि 6 से 14 साल के बच्चे के लिए हम शिक्षा को निशुल्क देंगे।
यह एक माता पिता का कर्तव्य, सरकार का कर्तव्य होगा ही होगा। राइट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, देखिए मैंने ऊपर अभी बताया था कि खेल पद्धति के जनक कौन है। क्वेश्चन नंबर कितने में बताया था मैंने, वहां पर एक्सप्लेनेशन भी आपको किया था कि खेल पद्धति के जनक कौन है। क्वेश्चन नंबर मैं आपको बता देता हूं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो उसमें आपका कार्डवेल्ड कुक था नहीं, तो हमने क्या मारा था, किल पैट्रिक मारा था। क्यों? क्योंकि ऑप्शन ही ऐसे थे, क्योंकि पूछा जा चुका है। जब हेनरी कार्डवेल्ड कुक है तो हेनरी कार्डवेल्ड कुक को ही माना जाता है, जबकि किल पैट्रिक को प्रयोजनवाद की बात करता है। तो यहां पर अगर बात करें दोस्तों, हाँ जी, योजना विधि की बात करता है। खेल पद्धति के जनक आपको हेनरी कार्डवेल्ड कुक है और किलपैट्रिक जब ऑप्शन में ना हो कार्डवेल्ड कुक तो हम क्या मारेंगे, किलपैट्रिक मारेंगे। तो ऑप्शन नंबर दोनों क्लियर हो गए। क्वेश्चन नंबर छह, क्वेश्चन नंबर बत्तीस याद रखना है। हेनरी कार्डवेल्ड कुक इनका पूरा नाम है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, डाल्टन पद्धति के जनक कौन है? डाल्टन पद्धति के जनक कौन है? किलपैट्रिक है या थॉर्नडाइक है या स्किनर है या फिर हेलन है? आपको याद रखना है। डाल्टन पद्धति की बात करें तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर किसके साथ जाएगा? मिस्टर हेलन पार्कहर्स्ट के साथ चला जाएगा। मारी हेलन पार्कहर्स्ट ऑप्शन नंबर यहां पर डी के साथ चला जाएगा, आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 34 आना चाहिए, लेकिन कुछ क्वेश्चंस दोस्तों यहां पर नंबरिंग गलत हो गया, कोई बात नहीं, आपको नंबर से नहीं मतलब है, क्वेश्चन से मतलब है। चिंतन शक्ति का प्रयोग करने का अवसर इनमें से किससे मिलता है? तो याद रखना है, चिंतन की बात करता है, क्या तर्क की बात करेगा, वाद विवाद की बात करेगा, समस्या समाधान की बात करेगा, फिर ऑप्शन नंबर सभी सही है। तो राइट आंसर किसके साथ जाएगा? चिंतन शक्ति का प्रयोग करने का अवसर ऑप्शन नंबर चला जाएगा भाई डी के साथ। क्लियर हुआ, डी के साथ चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करेंगे। बालक को दाएं बाएं का ज्ञान किस अवस्था में होने लगता है? क्वेश्चन नंबर यह 34 रहेगा, आपको याद रखना है। यहां पर 34 नहीं 36 रहेगा। अगर बात करें दोस्तों बालक को दाएं बाएं का ज्ञान जो है, हाँ जी, दाएं बाएं का ज्ञान की बात करता है किस अवस्था में हो जाता है, तो आपको याद रखना है कि भाई ये दायां है, ये बायां है। तो मैं कहूंगा कि भाई यहां पर लेफ्ट की बात करता है, ये राइट की बात करता है ना, तो यार याद होता हो जाता है कि मेरा हाथ ये सीधा है, वो कहता है ये वाला हाथ मेरा उल्टा है, तो यह हो जाता है छह वर्ष की अवस्था में हो जाता है, इसलिए जो राइट आंसर जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 205 की बात करेंगे, कह रहा है एक समूह की बनावट का अध्ययन करने में कौन सी जो विधि होती है प्रयुक्त होती है। एक समूह की बनावट की बात कर रहा है, क्या प्रश्नावली विधि हो जाएगी, साक्षात्कार विधि हो जाएगी, व्यक्ति इतिहास विधि होगी या फिर समाजमिति। इन क्वेश्चंस को केवल आप ऑप्शंस में सही कर लीजिए, अभी केवल समाजमिति विधि होती है। इन चारों विधियों को एक आपको 10 मिनट की वीडियो आ जाएगी, उन सभी में बेहतरीन तरीके से ट्रिकी समझा दिया जाएगा कौन जनक है, किस तरीके से आपको यहां पर है। क्लियर, याद रखें। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, मनोविज्ञान इसमें से विशेषता क्या है? इनमें से विशेषता क्या है मनोविज्ञान की? इनमें से विशेषता क्या है? क्या मनोविज्ञान की विशेषताएं हैं?
आपको पता होना चाहिए कि मनोविज्ञान स्टार्टिंग में सोलहवीं सदी सदी में आया था, शताब्दी में आया था, आत्मा का मनोविज्ञान कहा जाता था। मनोविज्ञान की बात करी, मन का मनोविज्ञान आया तो मैंने कहा कि भाई सत्रहवीं शताब्दी की बात करी थी क्या? तो मैंने कहा अठारहवीं तक चला भाई, उन्नीसवीं शताब्दी में इसको चेतना का मनोविज्ञान कह लेते हैं, और यहां पर जो राइट आंसर जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ चला जाएगा। और अगर बात करें प्रेजेंट टाइम में मनोविज्ञान किसका पार्ट है, तो आप कहोगे सर बिहेवियर की बिहेवियरिज्म की बात करता है, व्यवहारवाद का पार्ट है, जिसके वॉटसन इसके क्या है, प्रतिपादक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, बच्चों को कम खर्च में वर्णमाला सिखाने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है? मनोविज्ञान ये कहता है, ऐसे ही तो क्वेश्चन आते हैं, कहता है गिन तारा क्या है, फ्लैश कार्ड क्या है, है ना, ऐसे ऐसे सारी चीजें आपको हम 10-10 मिनट की वीडियोस में क्लियर करा देंगे। टेंशन लेने की बात नहीं, भरोसा करते हो तो भरोसा करना जरूरी है। दोस्तों अगर बात करें यहां पर जो राइट आंसर जाएगा वो फ्लैश कार्ड के साथ जाएगा। वर्णमाला सिखाने का सबसे बेस्ट तरीका फ्लैश कार्ड होते हैं, जिसमें बच्चा चित्रात्मक तरीके से एक शिक्षक के द्वारा सीख लेता है और वहां पर पूरी तरीके से चित्र आते जाते हैं, बच्चा सीखता जाता है। ऑप्शन नंबर चला जाएगा भाई ए के साथ। क्वेश्चन नंबर एट, छोटे बच्चों की बात कर रहा है। हाँ जी, एट का मतलब है यहां पर अपन लोग कितने क्वेश्चन कर चुके होंगे, लगभग हमारे हिसाब से 39 के करीब होंगे या 40 के करीब होंगे, 40 से 41। छोटे बच्चों की ज्ञानेंद्रियों को क्रियाशील बनाने के लिए हम क्या करेंगे, तो छोटे बच्चों की ज्ञानेंद्रियों को हम क्रियाशील बनाने के लिए खेलने को प्रेरित करेंगे, यानी खेलने को प्रेरित करेंगे तभी बच्चों की ज्ञानेंद्रिय। अच्छा देखिए ऑप्शन अगर हम और देखें, जैसे कक्षा में शांत बैठने को कहेंगे तो क्या क्रियाशील हो जाएंगे, उन्हें पढ़ाते रहेंगे, यार पढ़ाने से बच्चे ऊब भी सकते हैं, ये भी तो आपको देखना है ना। स्कूल का छोटा मोटा कार्य कराएंगे, यार छोटा मोटा कार्य कराने से क्या स्त्री यहाँ पर क्रियाशील रहेंगे क्या? नहीं ना, प्रेरित करना इंपॉर्टेंट है, खेल खेल में बच्चों को पढ़ा सकते हो। क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे कह रहा है जिन बालकों की शैक्षिक उपलब्धि अपनी आयु के अन्य बालकों से निम्न रहती है क्या कहलाते हैं? तो आप याद रखो कि जिन बच्चों की शैक्षिक उपलब्धि अपनी आयु के अन्य बालक से, मतलब पचास का पचास बच्चे हैं एक कक्षा में, एक कक्षा में पचास बच्चे हैं और इन पचास बच्चों में पांच बच्चे ऐसे हैं जो अपने ही साथियों से पिछड़ जाते हैं। जैसे कैसे पिछड़ जाते हैं, खेल में पिछड़ गए, अपने ही साथियों से होमवर्क में दिया कि एक सवाल बोला तो 45 बच्चों ने तो फटाफट कर लिया या कुछ टाइम ले लिया, लेकिन पांच बच्चे अभी भी नहीं कर पाए। या फिर आप कैसे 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 कह सकते हो कि एक कक्षा पांच में बच्चा पढ़ रहा है और कक्षा पांच का बच्चा है वो कक्षा चार का ही काम नहीं कर पा रहा है, मतलब पढ़ाई में पिछड़ापन जो देखा जाता है वही दोस्तों क्या होता है, पिछड़ा बालक होता है। इसको अगर देखा जाए मंदबुद्धि बच्चा नहीं कह सकते। याद रखना है मंदबुद्धि बच्चा वो होता है सत्तर से डाउन वाला आईक्यू होता है, लेकिन पिछड़ा बच्चा वो होता है जो नब्बे सत्तर से बीच में आईक्यू होता है। ये दोनों में फर्क आपको समझाए आईक्यू से भी। पिछड़ा बच्चा वो होगा जो अपने ही सहपाठियों से पिछड़ जाए या अपनी ही कक्षा में पिछड़ जाता है, वह पिछड़ा बालक है। ऑप्शन नंबर जाएगा फर्स्ट के साथ। क्वेश्चन नंबर टेन, व्यक्ति टेन का नंबर है, लगभग बयालीस से तैंतालीस क्वेश्चन कर चुके हैं। ये दस नंबर दस क्वेश्चन आपको लास्ट में कराए हैं। जो भी बच्चे यहाँ पर पहली बार आए हैं, लाइक तो बनता है। सभी बच्चे नीचे आपको टेलीग्राम की लिंक है, क्योंकि बनाते हैं शिक्षक, मुद्दा एक है शिक्षक ना तमाम वैकेंसीज को लेकर, क्योंकि मुझे पता है कि अगर सभी बच्चों को हर दिशा में भटकाएंगे तो सिलेक्शन कम होगा। ये बात आप भी जानते हो। एक जगह कदम रखने को मिल जाए आपको, मैं आसमान पे चढ़ा दूंगा, याद रखना। एक जगह पर आप शिक्षक बन जाओ तो फिर आप जो भी कहना ना, मैं उसकी तैयारी करवा दूंगा, पहले शिक्षक बन जाओ आप। व्यक्ति जब दूसरे व्यक्ति को कुछ कार्य करते हुए देखकर यह कार्य करना सीखता है तो यह क्या कहलाता है? क्रिया प्रसूत का नियम, प्राचीन अनुबंधन, सूजिका द्वारा अवलोकन। अवलोकन का मतलब आप जानते हो कि भाई अनुकरण की बात करता है, किसी दूसरे को हम देखकर ही चीज़ों को सीखते हैं, अवलोकन करते हैं, चीज़ों को अवलोकित करते हैं, देखते हैं कि भाई ये कैसे हुआ, तो हम क्या करते हैं, ऑप्शन नंबर चला जाएगा डी के साथ, ठीक है ना। बहुत बढ़िया। हम आपको यहाँ पर एक क्वेश्चन देते हैं, एक क्वेश्चन देते हैं आपके लिए होमवर्क के लिए। एक क्वेश्चन आपका होमवर्क का है और सभी बच्चे इस क्वेश्चन का होमवर्क हमें बताएंगे कमेंट बॉक्स में कि भाई आप इस क्वेश्चन का आंसर क्या देंगे। हर बहन हर भाई से बस इतना कहना चाहेंगे कि अपने दोस्तों को, ये सौगंध आप ले लीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर करेंगे। अपन लोग लगभग कितने हैं, लगभग दस लाख बच्चे हैं, समझ रहे ना, दस लाख बच्चे एक ऐस, एक ऐसी जगह पर इकट्ठा कर दें तो पता चल जाएगा दस लाख क्या होते हैं। मतलब ऐसे ही भरोसा नहीं है आपका, बिल्कुल भरोसा। इसलिए गुरुजी वर्ल्ड एग्जाम स्टडी लाखों व्यूज के साथ नंबर वन पर है, मात्र शिक्षा में, शिक्षा के क्षेत्र में शिक्षक बनाता है। बात बाकी अन्य क्या कर रहे हैं मेरे को नहीं पता, हम आपको शिक्षक बनाते हैं। वंदे मातरम। आप सभी के माता पिता को जय हिंद। Love you guys, thanks for watching video Guruji world exam study. Telegram की लिंक नीचे है, टेलीग्राम को ज्वाइन करिएगा लिंक को क्लिक करके। वंदे मातरम, आदाब, सत श्री अकाल, जय महाकाल। फिर से एक बार जय महाकाल।